नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा लिटरेचर के नोबेल पुरस्कार के बारे में। 2021 का साहित्य नोबेल पुरस्कार घोषित हो चुका है और इस बार के विजेता हैं Abdulrazak Gurnah. तो अब्दुल रजाक ने क्या लिखा है, किस बारे में लिखा है, कौन से देश को ये बिलोंग करते हैं, इसी तरह की कुछ बेसिक डिटेल्स, साथ ही साथ Nobel Prize Literature से जुड़े हुई कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको मैं आज इस lecture में बताऊंगा। अगर आप मुझसे Unacademy ऐप पर जुड़ना चाहते हैं, मेरे स्पेशल लेक्चर्स की अपडेट्स प्राप्त करना चाहते हैं, तो इस आईडी पर मुझे वहां फॉलो जरूर कीजिए। 2021 साहित्य नोबेल पुरस्कार के विजेता अब्दुल रजाक को ये अवार्ड दिया गया है क्योंकि उनकी ओवरऑल राइटिंग, जो उन्होंने किताबें लिखी है, वो सभी उपनिवेशवाद और शरणार्थियों की स्थिति को बहुत ही मार्मिक तरीके से दर्शाती हैं। कॉलोनियलिज्म और रेफ्यूजीज उनकी किताब के बहुत इंपॉर्टेंट थीम्स रहे हैं। अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स, खास करके अफ्रीका और यूरोप के बीच में किस तरह से कल्चर्स का, संस्कृतियों का आदान प्रदान होता है, वो भी इनकी किताबों के माध्यम से हमें पता चलता है। इनकी कहानियों में ये सभी बातें झलकती हैं क्योंकि अब्दुल रजाक खुद अफ्रीका में पैदा हुए थे। He is originally a Tanzanian. तो टंजानिया तब एक ब्रिटिश कॉलोनी था जब इनका जन्म यहाँ पर हुआ था, और टंजानिया में भी टू बी स्पेसिफिक ज़ांज़ीबार नाम का एक आइलैंड है। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे इंडियन ओशन के अंदर टंजानिया के तट के निकट ये ज़ांज़ीबार, जिसे आइलैंड ऑफ क्लोव्स भी कहा जाता है, यहाँ पर इनका जन्म हुआ और उसके बाद इन्होंने अपनी हायर एजुकेशन यूके से करी। तो यहाँ पर पढ़ाई के लिए आ गए और उसके बाद यहीं पर बस गए। इसीलिए इनकी कहानियों में हमें कई बार अफ्रीका देश, ब्रिटिश कॉलोनियल सिस्टम और किस तरह से ये यूरोपियन देश एशिया के साथ व्यापार करते थे, उससे संबंधित कहानियों की झलक देखने को मिलती है। और पिछले कई समय से ये professor of English and post colonial literatures at University of Kent रहे हैं। इनकी जो प्रमुख किताबें हैं, नॉवेल्स हैं, वो मैं आपको बताता हूं। तो कुल मिलाकर 10 नॉवेल और कुछ शॉर्ट स्टोरीज इन्होंने लिखी हैं, जिसमें से सबसे फेमस नॉवेल है इनकी पैराडाइज, 1994 में ये आई थी और उस समय इसे बुकर और वाइट विटब्रेड प्राइस दोनों के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था। तो बुकर जीते नहीं थे लेकिन शॉर्टलिस्ट हुई थी, मतलब फाइनल जो 5-6 किताबें होती है उसमें इसका नाम था। तो पैराडाइज में भी इन्होंने जो कहानी लिखी है वो भी कॉलोनियलिज्म से ही संबंधित है, इसी टंजानिया वाले क्षेत्र की कहानी इन्होंने बताई है। उसके बाद डेजर्शन और बाय the सी नाम की किताबें भी इनकी काफ़ी फेमस रही हैं। तो इन किताबों के लिए इनका काफ़ी नाम है। ये इन किताबों के कवर हैं। तो अब आप इस साल जो भी एग्जाम दें उसमें पैराडाइज किताब का राइटर आपसे पूछा जा सकता है। तो नोबेल पुरस्कार तो पूछ ही सकते हैं, उसको रिवर्स करके भी पूछ सकते हैं कि डेजर्शन, पैराडाइज और बाय the सी जैसी किताबों को लिखने वाले लेखक कौन है। तो इनका नाम है Abdulrazak Gurnah. आइए अब साहित्य नोबेल पुरस्कार के बारे में कुछ बेसिक जानकारियां भी देख लेते हैं। तो ये अवार्ड 1901 से दिया जा रहा है, यानी कि जब से नोबेल पुरस्कार चालू हुए हैं। इसको देता कौन है? स्वीडिश एकेडमी। ये डिसाइड करती है कि किसे ये अवार्ड मिलेगा और मिलता है एक गोल्ड मेडल, साथ ही एक साइटेशन और काफी अच्छा पैसा। 7 बार ये अवार्ड नहीं दिया गया due to world wars etcetera.
जो ये मेडल है कुछ इस प्रकार का नजर आता है। इस मेडल में आपको क्या दिखेगा, अल्फ्रेड नोबेल की इमेज, लेफ्ट प्रोफाइल इमेज दिखती है। ये सभी नोबेल वाले जो मेडल हैं ये दो जगह पर मिंट किए जाते हैं। एक जगह का नाम है मिंट वर्केट स्वीडन में और दूसरी है मिंट ऑफ नॉर्वे। तो यहाँ पर ये सारे मेडल्स को मिंट किया जाता है। तीन साल पहले सन 2018 में साहित्य नोबेल पुरस्कार को लेकर स्पेसिफिकली एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी और इसीलिए 2018 में साहित्य का नोबेल उस समय नहीं दिया गया था। फिर बाद में 2019 में अनाउंस हुआ था और 2018 और 2019 का साथ में अनाउंस हुआ था। कारण क्या था कि जो स्वीडिश एकेडमी है इसमें एक मेंबर है, उनके पति जो है वो सेक्सुअल मिसकंडक्ट के आरोपों में, मतलब उन पर आरोप लगा था, उसमें घिर गए थे। तो जॉन क्लॉड आर्नोल्ड नाम के एक फ्रेंच लेखक हैं, उनकी वाइफ इस स्वीडिश एकेडमी पर थी और ऐसे आरोप लगे थे कि ये दुनिया में ऐसा कह रहे थे कि मैं नोबेल पुरस्कार दिलवा दूंगा क्योंकि मेरी वाइफ जो है वो नोबेल बोर्ड पर है, बैठती हैं, उस एकेडमी में है, और उसके बदले में उन्होंने सेक्सुअल फेवर्स भी मांगे कई लोगों से। इस तरह के आरोप इन पर लगे। तो कुल मिलाकर उस साल के लिए ये अवार्ड कैंसिल कर दिया गया और 2019 में पूरा एकेडमी ने बोर्ड को चेंज किया और 2019 में 18 और 19 के अवार्ड एक साथ दिए गए। अगर पहले नोबेल पुरस्कार की बात करें तो साहित्य में फर्स्ट नोबेल जीतने वाले थे सली प्रोडहोम, जो कि एक फ्रेंच पोएट थे और इनको अपने पोएटिक कॉम्पोजिशंस के लिए ये अवार्ड दिया गया। पहली महिला जिसने ये अवार्ड जीता वो थी सेल्मा लैगरलॉफ, जो स्वीडन की ही थी। 1909 में उन्होंने ये अवार्ड जीता। उस समय काफ़ी कंट्रोवर्सी भी हुई थी कि एक महिला को कैसे दे दिया। तो जब भी कुछ पहली बार होता है महिलाओं से संबंधित तो दुनिया कभी उसे आसानी से एक्सेप्ट नहीं करती, तो इन्हें भी अपनी लेखनी के लिए ये अवार्ड दिया गया था। भारत के पहले और एकमात्र साहित्य नोबेल पुरस्कार विजेता हैं गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर और इन्हें यह अवार्ड मिला था 1913 में। एक बात याद रखना कि नोबेल पुरस्कार किसी एक किताब के लिए नहीं मिलता है। जैसे कई जगह मैंने देखा है लिखा हुआ होता है कि गीतांजलि के लिए उन्हें नोबेल मिला, तो गीतांजलि के लिए नहीं मिला था। ओवरऑल आपने जीवन में जो किताबें, कविताएं, ऐसे सब कुछ जो लिखा है, your entire body of work, उसे रिव्यू किया जाता है और उसके बेसिस पर आपकी लेखनी कैसी है इस बेसिस पर यह अवार्ड दिया जाता है। तो कभी भी याद रखना कि कोई एक इंडिविजुअल किताब के लिए ये नोबेल पुरस्कार नहीं मिलता, जैसा कि बुकर प्राइज में होता है। बुकर प्राइज एक पर्टिकुलर बुक के लिए होता है, ओके। और हर अवार्ड देते समय एक साइटेशन होता है जिसमें लिखा जाता है कि इस लेखक को यह अवार्ड क्यों मिल रहा है। जैसे रविंद्रनाथ टैगोर के लिए लिखा गया था कि जो इनकी लेखनी है वो बहुत ही सेंसिटिव है, फ्रेश है, बहुत ही सुंदर है और इसके माध्यम से जो इन्होंने अंग्रेजी इस्तेमाल करी है वो मतलब इंडिया से एक इंग्लिश लैंग्वेज में लिखने वाला राइटर वेस्ट के लिटरेचर तक को इन्फ्लुएंस कर रहा है, तो ये स्पेसिफिकली इसमें लिखा गया था। पिछले साल 2020 का नोबेल पुरस्कार मिला है अमरीकी पोएट लुइस ग्लक को, और ये भी नाम याद रख लेना, कभी पूछ सकते हैं, आपको कंफ्यूज करने के लिए लुइस ग्लक का नाम दे दिया जाएगा, जबकि पूछा लेटेस्ट ही जाता है लेकिन ऑप्शन के अंदर ये नाम भी होगा, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये था हमारा छोटा सा lecture, पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर अभी तक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दें, एल्गोरिथम को लगेगा कि अच्छा वीडियो है और लोगों को रिकमेंड किया जाता है। अगर आप UPSC एस्पिरेंट हैं तो आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि Unacademy के सारे टॉप एजुकेटर्स लाइव पढ़ाते हैं प्लेटफॉर्म पर, तो आप अगर लाइव पढ़ना चाहते हैं तो Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन को अवेल कर सकते हैं।
दो प्रकार के यहाँ पर सब्सक्रिप्शन है, प्लस और आइकॉनिक। आइकॉनिक में आपको पर्सनल गाइडेंस उपलब्ध करवाई जाएगी, ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। बाकी प्लस में आपको सारी फैसिलिटीज जैसे कि live class, weekly test, structured courses देखने को मिलेंगे। ट्वेंटियथ अक्टूबर से मेरा एनसीईआरटी पॉलिटी कोर्स स्टार्ट हो रहा है, तो इसको अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे आपको मिल जाएगा। अगर आप एक प्लस सब्सक्राइबर हैं तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप वन ईयर टू ईयर सब्सक्रिप्शन को लेते हैं, सभी में आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हुए इसे लेते हैं। देखिए, UPSC क्रैक करने के लिए आपको क्या चाहिए? टीचर से गाइडेंस वो यहाँ मिल जाएगी, कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज वो यहाँ पे आपको वन ईयर सब्सक्रिप्शन के साथ फ्री मिलेगी, हाई क्वालिटी रीडिंग मटेरियल ये भी आपको वन ईयर सब्सक्रिप्शन के साथ नोट्स पूरे फ्री मिल रहे हैं, doubt clearing and answer writing ये आपको डेडिकेटेड इसके लिए कोर्सेज मिल जाएंगे, और पूरी करंट अफेयर्स की कवरेज ये भी हम आपको दे देते हैं, और मैगजीन का पीडीएफ भी आपके लिए अवेलेबल होता है। और ये सब कुछ अब आप ईएमआई ऑप्शन पर अवेल कर सकते हैं। तो ईएमआई के लिए आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जो पहला लिंक आ रहा है, लर्नर लिंक, उस पर क्लिक करना है। और इससे आपको क्या फायदा होने वाला है कि आप ईएमआई पर हर महीने चार हज़ार के आसपास अमाउंट पे करके पूरा ईयरली सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ऑप्शनल के कोर्सेज भी यहाँ अवेलेबल हैं और हर बुधवार को नया बैच स्टार्ट हो जाता है। तो थर्टीन अक्टूबर से ये बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। Answer writing program for mains is going to start on eighteen October. Optional के कई नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं इक्कीस अक्टूबर से। और सत्रह तारीख को जो कॉम्बैट होने वाला है, इस रविवार को कॉम्बैट नहीं है क्योंकि ऑफकोर्स UPSC prelims है, तो सेवनटीन अक्टूबर को जो कॉम्बैट आ रहा है उसमें हिस्ट्री के क्वेश्चंस मेरे द्वारा बनाए गए हैं, मेरे और अन्य फैकल्टीज के द्वारा, तो इनको जरूर अटेम्प्ट करें आप। और यहाँ पर अगर आपसे कोई इनवाइट कोड मांगा जाता है तो you can use Mahipal as the code. हमारी फ्री टेस्ट सीरीज इस महीने चल रही है, इसको आप जरूर अवेल करें, ज्वाइन करें। और ये हमारे जो Unacademy के लर्नर्स हैं जिन्होंने इस साल का एग्जाम क्रैक किया है, उनके नाम आप यहाँ देख सकते हैं, रैंक देख सकते हैं। So congratulations to all of these. Thank you very much for watching this. Have a great day.